Hey guys very very good morning and welcome to my channel Indian Mom Kanchan. So guys कैसे हो आप सब लोग? आई होप आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे और अपने अपने घर पे सेफ होंगे। तो गाइज़ यहाँ पर इन्होंने बाहर से नाश्ता लाया था। ये है आ, क्या बोलते हैं सांभर वड़ा। उसके बाद यहाँ पर डोसे का सांभर है चटनी है ग्रीन चटनी है सब कुछ यहाँ पर लाया है उन्होंने बाहर से नाश्ता लाया है। तो यहाँ पर हम लोग नाश्ता करने वाले हैं। और काफ़ी दिनों से मन कर रहा था सांभर वड़ा खाने का। आजकल पता नहीं मुझे सांभर वड़ा ही बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा है। पहले एक टाइम ऐसा था कि मुझे डोसा बहुत ज़्यादा पसंद आता था, बट अभी डोसा इतना ज़्यादा नहीं, सांभर वड़ा बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा है। तो इसी वजह से मैं इनको बोलती हूँ थोड़ा सा मेरे लिए सांभर वड़ा तो भी लेके आना। तो बस यहाँ पर ये हमारे यहाँ पे ऐसे डोसे की ग्रीन चटनी मिलती है, ये दाल वाली, उसके बाद सांभर, उसके बाद ये वाली पुदीने वाली चटनी मिलती है उसके साथ। तो बस डोसा और डोसा घर पे लाने तक ना वो नरम हो जाता है यार, मज़ा नहीं आता है। डोसे का क्या है कि वहाँ पर खाने का ही मज़ा आता है। डोसा लाया है, उत्तप्पा लाया है, बहुत कुछ लाया है उन्होंने। और ये क्लिप ना पहले की थी जब भाभी एडमिट नहीं हुई थी तो मैं भूल गई थी ऐड करना, तो यहाँ पर आपको दिखा रही हूँ। भाभी और भाभी की बहन आई हुई है। ये मेरे बड़े पापा की बहू है बड़ी, जो बीच में ग्रीन साड़ी वाली है, और इधर की ग्रीन साड़ी वाली उनकी सिस्टर है जो उनके पास रहने वाली है वहाँ पे। वो तो आपने देख ही लिया है, हॉस्पिटल में एडमिट हो गए हैं वो। और उनका ऑपरेशन अभी तक नहीं हुआ है यार, अभी ऑपरेशन होगा उनका तब पता चलेगा, क्योंकि अभी उनके इसमें वीकनेस हो रही है ना उन्हें, तो इसी वजह से ब्लड ही देना चल रहा है उन्हें। तो इसीलिए जब ऑपरेशन होगा तब आपको बताऊंगी। बट यहाँ पर भाई लेके आया था भाभी को एडमिट करने के लिए, तो, तो उनको एडमिट कर दिया था, फिर घर पे गया था। उसके बाद फिर दीपाली और मम्मी को लेके आया। वो तो आपने देख ही लिया है कि दीपाली और मम्मी आई हुई है घर पे। तो ये क्लिप उसी दिन की है जिस दिन एडमिट किया था भाभी को।
एवढा मोठा
अरे बाप रे, अद्विक ने भी फोल्ड किया देखो यहाँ पे।
हाँ मेरे
ये कौन सा फोल्ड किया अद्विक आपने?
First T shirt
ओह अद्विक गुड बॉय हो गया अद्विक तो।
वाइट वाला।
अभी भी मेरा जीन्स भी फोल्ड करके देख।
अद्विक थोड़ा सा है ना ये हेयर स्टाइल, ये ऐसे ऐसी थोड़ी सी ऐसी।
अच्छे से कर लिया करो।
अद्विक अद्विक दिखाओ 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 दिखाओ, अभी क्या कर रहे हो?
माई के जीन्स फुल।
अरे बाप रे,
मुझे हेल्प कर रहा था वो।
हाँ देखो, अरे वाह कितना प्यारा बच्चा है।
इतना बड़ा पैंट, इतना बड़ा पैंट मैं मैं भी नहीं पहन सकता।
आप तो पहन ही नहीं सकते ना, आप छोटे हो ना। हम्म, हम्म।
करो फोल्ड। अजय की साइज से छोटा है लेकिन ये बहुत।
<laughs> ये देखो इसकी कसरत चल रही है।
फोल्ड ऐसे करते हैं।
<laughs> अद्विक ये क्या है
अजय थांब तुला शिकवते
नहीं करता, नहीं करता, मुझे आती है।
अद्विक? अरे
नहीं करता, मुझे आती है।
मी शिकवतो ना तुला एक वेळा।
नहीं करता ना, नहीं करता। रुको रुको, मुझे आती है।
करू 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 कसं कसं कमी कमी तर करा
आह आह आहा आहा।
हाँ वाह।
वाह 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 वाह। अरे वाह अद्वी।
यहाँ पे दो। अरे थैंक यू बेटा। थैंक यू हाँ। थैंक यू थैंक यू बहुत अच्छे फोल्ड करके दिया आपने मुझे।
अरे
ज़्यादा अच्छी नहीं।
ज़्यादा अच्छी नहीं हुई? ज़्यादा अच्छी नहीं हुई क्या?
आप आप आपके टी शर्ट फुल करता हूँ।
वाह कितना अच्छा फोल्ड कर दिया।
ये रात के खाने का है, जब हम लोग खाना खा रहे थे। एक्चुअली अखिलेश जो मेरी भाभी का बेटा है, वो रात के टाइम पे यहाँ पर ही सोने के लिए आ जाता है। क्योंकि हॉस्पिटल में थोड़ा सा सोने का प्रॉब्लम है, ऑलरेडी उनके पास उनकी सिस्टर है तो इसीलिए बाकी लोग सो नहीं सकते हैं वहाँ पे। तो इसीलिए अखिलेश को ये घर पे लेके आते हैं तो यहाँ पर हम लोग खाना खा रहे हैं। मम्मी है भाई है, दीपाली है, उसके बाद हम, मैं हूँ, मैं, मुझे अच्छा नहीं लग रहा था, इस वजह से मैं खाना नहीं खा रही थी। मैंने तो नहीं खाया है, क्यों इनका हो गया था तो ये बैठे हैं। और दीपाली आपको तो पता ही है, अद्विक ज़्यादातर दीपाली आती है तो दीपाली के साथ ही रहता है, दीपाली के साथ ही खाना खाना खाता है। और यहाँ पर मूवी चल रही थी तो यहाँ पर सब लोग मूवी भी देख रहे थे और हम लोग बैठे थे ऐसे ही, मैं इनके साथ गपशप मारते हुए बैठी थी। और अखिलेश वगैरह भी आ गया था तो अखिलेश भी खाना खा रहा है हमारे साथ। तो बस यहाँ पर वही चल रहा है फैमिली टाइम स्पेंड करना। ये नेक्स्ट डे का है। एक्चुअली भैया आ गए थे ब्लड लेने। मुझे टेस्ट करवाना था। आप लोग बोल रहे थे ना कि दी आप थायराइड टेस्ट करवा लो, दी आप हीमोग्लोबिन टेस्ट करवा लो। तो मैंने भी सोचा कि यार नहीं, ये करवाना चाहिए मुझे, तो इसी वजह से भैया को बुला लिया था। और ये भैया मेरे पड़ोस में ही रहता है। मेरी फ्रेंड के हस्बैंड ही है। एक्चुअली उनका लैब है तो इसी वजह से वो घर पे आ जाता है। मतलब अगर काम पड़ा तो घर पे आ जाता है ब्लड लेने। तो यहाँ पर मैं उनको ब्लड दे रही हूँ। एक्चुअली वही टेस्ट करवाना था मुझे आप लोगों ने जो बोला था थायराइड टेस्ट और हीमोग्लोबिन टेस्ट, तो वही मैं करवा रही हूँ। एक्चुअली मेरे भी दिमाग में वही चल रहा था कि यार ये टेस्ट मैं करवा लूँ ताकि मुझे पता चल जाए कि क्या प्रॉब्लम हो रहा है। एक्चुअली पहले मैंने थायराइड टेस्ट करवाया था, कुछ दिन पहले ही करवाया था, उसमें भी नील आया था। अभी इस टेस्ट में क्या होगा पता नहीं, अभी इस टेस्ट में क्या आएगा क्या नहीं वो तो बाद में रिपोर्ट आने के बाद ही पता चलेगा। बट अभी हीमोग्लोबिन टेस्ट भी मुझे ऐसे लग रहा है घबराहट हो रही है और वेट भी पुट ऑन हो रहा था ना, तो इसी वजह से एकदम अचानक से वेट पुट ऑन हो गया था। तो बहुत से लोग बोल रहे थे कि थायराइड की वजह से भी वेट पुट ऑन होता है, कुछ कुछ थायराइड की वजह से वेट लॉस भी होता है बहुत ज़्यादा, तो पता नहीं था, तो इसीलिए मैंने सोचा चलो थायराइड टेस्ट करवा लेती हूँ, दिमाग से वो भूत निकल जाएगा कि क्या है क्या नहीं। तो यहाँ पर वही, और मम्मी का भी टेस्ट करवाना था शुगर का, क्योंकि मम्मी जहाँ जब से पूना से आई थी तो उस टाइम एक बार किया था मम्मी का टेस्ट शुगर का, उसके बाद शुगर का टेस्ट ही नहीं हुआ मम्मी का, तो इसी वजह से मम्मी का भी टेस्ट करवाएंगे अभी, क्योंकि मम्मी को शुगर है ना, तो इसी वजह से मम्मी का बार बार टेस्ट करवाना पड़ता है ताकि शुगर कम ज़्यादा उसमें पता चले।
और भैया आए थे ही तो आ, मैंने सोचा चलो मम्मी का भी करवाना हो जाएगा मेरा भी करवाना हो जाएगा और आ, मुझे पता भी चल जाएगा। अगर कुछ रिपोर्ट में नहीं निकला तो मेरे दिमाग से भी निकल जाएगा कि क्या है क्या नहीं। तो इसीलिए और मुझे तो लगता है कि एग्जर्शन की वजह से ही ज़्यादा हो रहा क्योंकि मुझे एग्जर्शन मतलब सहन ही नहीं होता है तो इसी वजह से थोड़ा सा भी एग्जर्शन हो जाता है ना। पहले मम्मी के घर पे गई, उसके बाद फिर ससुराल में आना जाना हुआ। और हाँ मैंने आपको बताया भी नहीं कि ससुराल में क्या हुआ था। तो ससुराल में मेरी चाची सास की डेथ हो गई थी तो इसीलिए फिर उस टाइम मैं वीडियो नहीं बना पाई। आप लोगों को पता है, उस टाइम वीडियो अपलोड नहीं कर पाई थी, क्योंकि ससुराल में आना जाना हो रहा था और मेरी तबीयत भी ठीक नहीं थी। तो इसीलिए उनकी डेथ भी अचानक से ही हुई तो मतलब आ, उनको शुगर था तो इसी वजह से थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया था उनका भी। तो इसीलिए फिर वहाँ पर भी जाना आना हुआ ज़्यादा और उसके बाद मायके में भी थोड़ा सा वो प्रोग्राम की वजह से एग्जर्शन हुआ। मतलब वहाँ पर तो मायके में ज़्यादा काम नहीं होता है फिर भी थोड़ा सा एग्जर्शन तो हो ही जाता है कुछ प्रोग्राम रहता है घर पे मेहमान रहते हैं तो। तो इसीलिए वो हो गया। उसके बाद इधर आई तो इधर वो हुआ। तो टेंशन और एग्जर्शन उसकी वजह से पता नहीं एकदम से तबीयत ख़राब हो गई। वहाँ पर भी मैंने अपने गाँव में गई थी ससुराल में, वहाँ पर भी दिखाया था। वहाँ पर भी आ, मतलब वहाँ पे तो डॉक्टर ने वही बोला था कि वायरल है आपको, वायरल फीवर है। जिस दिन मैं आई ना उसी दिन मुझे फीवर चढ़ गया था, मतलब जिस दिन मैं मायके से आई थी उसी दिन। बस ब्लड लेके भैया चले गए। उसके बाद आ, मम्मी ने नहाया वगैरह। उसके बाद यहाँ पर नाश्ता बना रही है मम्मी। एक्चुअली ढोकला मम्मी के हाथों का आपको पता ही है कि मम्मी कितना अच्छा ढोकला बनाती है, तो इसी वजह से मम्मी के हाथों से बना हुआ ढोकला हमें खाना था, भाई को भी और मुझे भी, तो इसी वजह से मम्मी यहाँ पर ढोकला बना रही है। तो यहाँ पर क्या डाल रही है, तो पहले बेसन डाला है यहाँ पर, सूजी डाली है, उसके बाद यहाँ पर उसमें क्या डाला है, ये अजवाइन डाला है और ये आ, क्या खाने का सोडा वो है। बस अभी इसका पेस्ट बना लेगी, मतलब इसमें थोड़ा सा छाछ वगैरह डाल के और थोड़ा सा नमक डाला है इसमें। यहाँ पर मम्मी ने दो कटोरी वो लिया था, सूजी ली थी और उसके बाद दो चम्मच उसमें क्या बोलते हैं बेसन डाला था और उसके बाद ये मिर्ची और क्या बोलते हैं लहसुन अदरक का पेस्ट है, मतलब लहसुन का पेस्ट, मिर्ची और लहसुन का पेस्ट है, उसमें डाल दिया है एक चम्मच बड़ा। उसके बाद दो बड़े बड़े चम्मच ऑयल डाला है उसके ऊपर से और बस इसको अच्छे से मिक्स कर देगी। और बस यहाँ पर अच्छे से मिक्स होने के बाद उसमें ऐड करने वाली है मम्मी छाछ या दही, आप कुछ भी ऐड कर सकते हो जो आपकी मर्ज़ी, मतलब खट्टापन आ जाने चाहिए उसको, इसी वजह से। साइड में वो करके रख दिया है ड्राई ही। और यहाँ पर कढ़ाई चढ़ा दी है, उसमें ये ऑयल लगा रही है मम्मी प्लेट्स में। तो ये ढोकले की प्लेट है वो तो उसमें ऑयल लगा के छोड़ दे रही है। उसके बाद जब उसमें डालना होगा ना तो उसी टाइम उसमें छाछ डालेगी, जो ड्राई बना के रख दिया है सूजी का, उसमें छाछ डालेगी और अच्छे से पेस्ट बनाएगी। तो आप कंसिस्टेंसी देख लेना कैसी होगी। तो मम्मी ने यहाँ पर दही का पेस्ट बना के, मतलब दही फेंट के रख दिया था और यहाँ पर पानी ऐड कर रही है। जैसी कंसिस्टेंसी चाहिए वो कंसिस्टेंसी में वो पेस्ट बनाएगी और उसके बाद उसमें प्लेट में डालेगी। तो आप अभी मतलब टाइम पर ही आपको मिक्स करना है, पहले से ही मिक्स नहीं करना है, नहीं तो उसका वो फूलेगा नहीं ढोकला। तो अभी यहाँ पर टाइम पर मिक्स करके तुरंत डाल देना है, ज़्यादा टाइम नहीं लगाना है मिक्स करने के लिए। बस यहाँ पर मिक्स करके जल्दी से डाल देना है ताकि ढोकला आपका फूल, बस ढोकले का जो फूलना है वो क्वांटिटी पे और मिक्स करने पे डिपेंड है, मतलब इस पे डिपेंड है जैसे ही आप डालते हो। कंसिस्टेंसी पे भी डिपेंड है, जैसे कि आप देखो यहाँ पर कंसिस्टेंसी मम्मी ने कैसी रखी है, इस पे भी बहुत ज़्यादा डिपेंड होता है। तो बस यहाँ पर मम्मी ने डाल दिया है, उसके ऊपर ढक्कन रख देगी और बस पंद्रह मिनट में आपका ढोकला रेडी हो जाएगा। पंद्रह से बीस मिनट लगेंगे ढोकला रेडी होने के लिए। फुल फ्लेम पे रख दिया है मैंने, मतलब मम्मी ने, सॉरी। तो यहाँ पर ढोकला ठंडा हो गया था, रेडी हो गया था और ठंडा होने के लिए रख दिया था। बस वो जो मम्मी का मेस था वो क्लीन कर रही हूँ। एक्चुअली दूसरों के घर में एकदम ये नहीं होता है, काम नहीं होता है और मम्मी के हाथ के अभी काम भी छूट गया है, तो इसी वजह से मम्मी से होता नहीं है ज़्यादा। फिर भी मम्मी के हाथ का हमें ढोकला पसंद है, तो इसीलिए हमने मम्मी को बनाने के लिए बोल दिया था। तो मम्मी ने ये ढोकला बनाया और फिर हम लोगों ने खाने के लिए ले लिया था। तब तक मैं अपना गैस का स्लैब क्लीन कर रही हूँ। आप लोगों को तो पता ही है मुझे एकदम से क्लीन चाहिए, मतलब उसमें फेस दिखना चाहिए, ऐसे मुझे क्लीन चाहिए।
तो
इस cleaning का काम तो मैं ही करती हूँ, मतलब मुझे cleaning दूसरे के हाथ की पसंद नहीं आती है। तो बस यहाँ पर ढोकला हमारा रेडी हो गया है, बस breakfast कर लेंगे। तो चलिए गाइज़, इसके साथ ही इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ। मिलती हूँ अच्छे से नए ब्लॉग में आपसे। आई होप आपको ये छोटा सा ब्लॉग पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो।
चलिए फिर मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में। Till then bye bye, take care and love you all. Bye guys, ध्यान रखना अपना।